हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके लिए फिर से हिंदी के ऑल कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं। तो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट्स। पहला क्वेश्चन, उसे रेडियो ले जाना है, यह वाक्य में कारक पहचानना है। कारक के चिन्ह आपको पता ही है, आठ प्रकार के कारक होते हैं। तो कर्ता ने, कर्म को, करण से, के द्वारा, संप्रदान के लिए को, अपादान से, अधिकरण, संबंध काके की, अधिकरण आपका हो गया में पर ऊपर, संबोधन हो गया आपका हेरे अरे। तो इसमें जो ये संप्रदान कारक है के लिए रेडियो, उसे रेडियो को ले जाना है, को, ये को चिन्ह आ रहा है। तो संप्रदान का तो चिन्ह के लिए होता है, को भी होता है, लेकिन दान माने देना, देने के सेंस में आता है। यहाँ पे देने का तो कोई सेंस ही नहीं आ रहा। कर्म कारक, कर्म कारक में को चिन्ह आ रहा है, किस चीज को ले जाना है, को। करण कारक इसलिए नहीं आ रहा, से के द्वारा कोई साधन यूज नहीं किया जा रहा, कोई भी साधन यूज करने के लिए हम इसका यूज करते हैं करण कारक का। कर्ता ने, तो ने आएगा ही नहीं इसमें। तो इसका जो करेक्ट आंसर है स्टूडेंट्स वो है आपका कर्म कारक, क्योंकि कर्म कारक का चिन्ह क्या होता है, को, रेडियो को ले जाना है। सेकंड आपका इसमें पूछा गया गीदड़ का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। गीदड़ का जो पर्यायवाची शब्द है वो ना तो सुपर्ण है, ना कुंजर होता है, ना ही शोणित होता है, बल्कि होता है श्रृगाल। Sanskrit में गीदड़ को हम श्रृगाल बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निकेतन किसका पर्यायवाची है? निकेतन पूछा है उसने, चार ऑप्शन दिए हैं, पुष्प का है, या पर्वत का है, या घर का है, या आकाश का है। तो ये घर को कहते हैं निकेतन। साकेत, निकेतन, घर, गृह, ये सब घर के ही पर्यायवाची हैं। इसमें पूछा है कौन सा वाक्य शुद्ध है। चार वाक्य दिए हुए हैं, चारों पढ़ते हैं पहले। यहाँ अपनी हस्ताक्षर कर दीजिए, ये अपनी वर्ड गलत हो रहा है, अपनी हस्ताक्षर अपनी नहीं होता है, यहाँ अपना हस्ताक्षर कर दीजिए। हस्ताक्षर शब्द देखिए स्टूडेंट, लिख दीजिए, लिख दीजिए, लिखा नहीं जाता, हस्ताक्षर तो किया जाता है। और यहाँ अपने हस्ताक्षर कर दीजिए, और फोर्थ ऑप्शन है यहाँ अपना हस्ताक्षर बना दीजिए, हस्ताक्षर बनाया भी नहीं जाता, हस्ताक्षर किया जाता है। और दूसरी बात यह, अपना शब्द इसलिए आर अपना नहीं होता, बल्कि ये बहुवचन शब्द है। आपका हस्ताक्षर जो होता है वो हमेशा बहुवचन में ही यूज होता है। हस्ताक्षर कर दीजिए, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है स्टूडेंट, यहाँ अपने हस्ताक्षर कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, प्रतिमान में कौन सा समास है? द्वंद्व है या तत्पुरुष है या द्विगु है या अव्ययीभाव समास है। तो प्रतिमान, जब हमने इसका संधि विच्छेद किया प्रति प्लस मान, तो पहला वर्ड अव्यय निकल के आ गया, अव्यय यानी कि उपसर्ग। और जब अव्यय निकल के आया तो देखिए द्वंद्व समास इसलिए नहीं हो सकता कि इसमें पेयर वाले शब्द आते हैं, जैसे सुख दुख रात दिन, तो ये तो है ही नहीं। तत्पुरुष नहीं है क्योंकि तत्पुरुष में कारक के चिन्ह आ जाते हैं छह की छह। द्विगु भी नहीं है क्योंकि द्विगु में संख्या आती है। बचा अव्यय भाव, अव्यय भाव जब मैंने इसका संधि विच्छेद किया तो पहला वर्ड अव्यय निकल के आ गया, मानिया आ गया, तो ये हो गया हमारा कौन सा समास? अव्यय भाव समास। फोर्थ आंसर बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से कौन सा वाक्य शुद्ध है? ये हो गया है स्टूडेंट। नेक्स्ट रिक्त स्थान का है नेक्स्ट क्वेश्चन आपका। रिक्त स्थान के लिए उपयुक्त शब्द होगा। मैंने अपने भाई को भेजा, क्या भेजा? कि सोमवार को हमसे मिलने आना। सूचना भेजी, सूचना अधिकतर कार्यालयों में भेजी जाती है तो ये नहीं हो सकता। संदेश भेजा या संवाद भेजा, संवाद तो कहे जाते हैं आपस में, या समाचार भेजा, समाचार भी भेजा नहीं जाता है। यह संदेश, संदेश भेजा, संदेश आएगा इसमें, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन भी आपका समास से रिलेटेड है। का किस कारक का चिन्ह विभक्ति है? विभक्ति का विभक्ति Sanskrit में बोलते हैं और हिंदी में हम चिन्ह बोलते हैं उसको। तो संबंध का है, अधिकरण का है, संप्रदान का है या अपादान का भी। मैंने चिन्ह आपको बताए भी थे कि संबंध के होते हैं का के की, ना ने नी, रा रे री। अधिकरण के होते हैं मे पर ऊपर, संप्रदान के होते हैं के लिए या को, और अपादान का होता है से। तो देखिए संबंध का के की, संबंध कारक का चिन्ह है ये। नेक्स्ट आपका जो है ये भी फिलअप ही है। निम्नलिखित में से कर्ता कारक की विभक्ति कौन सी होती है? तो कर्ता ने, कर्म को ने, ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है इसका। नेक्स्ट आपका लिटरेचर से, हिंदी साहित्य से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका। माता का आंचल नामक कहानी के लेखक कौन हैं? तो कमलेश्वर हैं या शिवपूजन सहाय हैं, या तीसरा ऑप्शन है प्रेमचंद हैं, या चौथा ऑप्शन है मधु कांकरिया हैं। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है स्टूडेंट, शिवपूजन सहाय। एक ये मुहावरे का क्वेश्चन आया स्टूडेंट, चिरोरी करना मुहावरे का अर्थ है। इसमें बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होंगे जिन्हें इसका मीन्स पता नहीं होगा। चिरोरी करना, इसका अर्थ चिढ़ाना होता है, या नकल करना, या चोरी करना, या बिनती करना। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है बिनती करना। चिरोरी करना यानी किसी से अनुनय विनय करना।
नेक्स्ट भी हिंदी साहित्य का ही क्वेश्चन है ये। कवि देव द्वारा रचित कवित व सवैया की भाषा कौन सी है? कवि देव ने ही लिखे कवित और सवैया, इसकी भाषा पूछी है तो इसकी भाषा ब्रज भाषा है, या बी ऑप्शन है अवधी भाषा है, या सी है आपका खड़ी बोली, या डी है भोजपुरी। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है, ब्रज भाषा है इसकी, कवित व सवैया की। नेक्स्ट आज आपका अलंकार का क्वेश्चन है स्टूडेंट, मदन महीप में कौन सा अलंकार है? मदन और महीप, देखिए रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार में मैंने आपको पहचान भी पीछे बताई थी कि योजक चिन्ह होता है। अब उपमा अलंकार में भी पहचान थी, सो से सासी, पिछली वीडियो में मैंने आपको सारी पहचान इसकी बताई थी। अनुप्रास की पांच पहचानें बताई थी, पांच में से ही कोई एक पहचान है इसकी। और उत्प्रेक्षा अलंकार में मनु, मनु, मानु इस तरीके के वर्ड आते हैं, तो केवल दो ही शब्द उसने दिए हैं, तो माँ इधर आ रहा है और एक माँ इधर आ रहा है, मदन महीप, केवल इतना ही वो पूछ रहा है। तो इसमें आपका कौन सा हो गया? लाटानुप्रास, अनुप्रास का ही टाइप है। अब चूंकि लाटानुप्रास ऑप्शन में है ही नहीं, इसका डीपली पूछा ही नहीं है उसने, तो सी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो गया इसका। अगला क्वेश्चन है, नागार्जुन का मूल नाम क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, कई बार क्वेश्चन आ भी चुका है स्टूडेंट कंपटीशन में। बाबा नाथ मिश्र था, या वैद्यनाथ मिश्र, या राजनाथ मिश्र, या भवानी प्रसाद मिश्र। तो नागार्जुन का जो मूल नाम था वो था Vaidyanath Mishra. B option correct answer. अगला क्वेश्चन है, रामवृक्ष वैनीपुरी का गद्य में विविध साहित्य किस में प्रकाशित हुआ है? तो जो विविध साहित्य है वो किस रचना में, किस चीज में प्रकाशित हुआ है? पहला ऑप्शन है वैनीपुरी रचनावली में, दूसरा ऑप्शन है जनवाणी में, तीसरा है अम्ब पाली में, या चौथा है तरुण भारती में। तो स्टूडेंट इसका ए ऑप्शन करेक्ट आंसर है, वैनीपुरी रचनावली में इसका प्रकाशन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, त्रिशंकु कहानी के रचनाकार कौन है? चार ऑप्शन दिए हुए हैं, यशपाल हैं, या जयशंकर प्रसाद हैं, या महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं, या मन्नू भंडारी हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी है आपका, मन्नू भंडारी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आ रहा है संज्ञा से रिलेटेड। हिमालय, दशरथ और अयोध्या संज्ञा शब्द हैं, कौन सी संज्ञा शब्द है ये? संज्ञा पांच प्रकार की होती हैं, आपने पढ़ा भी है और मैंने पढ़ाया भी है ऑफलाइन क्लासेस में। हिमालय, दशरथ, अयोध्या संज्ञा शब्द हैं। जातिवाचक हैं, जाति नहीं है ये। भाववाचक हैं, भाव भी नहीं है। व्यक्तिवाचक है, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा है। किसी एक पर्वत का नाम है, ये किसी एक राजा का नाम है, ये किसी एक जगह का नाम है, अयोध्या। ठीक है स्टूडेंट्स, तो ये व्यक्तिवाचक संज्ञा।
ये भी संज्ञा के ही क्वेश्चन है स्टूडेंट। देखिए, हिमालय पर्वतों का राजा है, इसमें संज्ञा शब्द बताना है क्या है, तो संज्ञा कौन सा शब्द हो गया? हिमालय। कौन सी संज्ञा हो गई? ये Himalaya. A A option correct answer है। सेकंड है, संज्ञा के प्रमुख भेद बताने हैं, तो तीन, एक, दो या चार। तो इसके तीन, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। प्रमुख भेद पूछा है तो प्रमुख तो तीन ही है। और लास्ट इसका क्वेश्चन है, आज बहुत गर्मी है, इसमें संज्ञा शब्द बताना है, आज है या है है या बहुत या गर्मी, तो गर्मी आपका संज्ञा शब्द है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। नेक्स्ट वीडियो लेकर फिर जल्दी आते हैं आपके सामने। Thank you.